Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं Chicken Toast की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनते हैं। ये टोस्ट खाने में जितने टेस्टी हैं उससे कहीं ज़्यादा बनाने में आसान है। तो रेसिपी को फुल वॉच कीजिए और अगर पसंद आए तो लाइक कर देना और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना। चलिए इसका बनाने का मेथड देख लेते हैं। तो यहाँ पर दो चम्मच के जितना ऑयल गरम कर लेंगे पैन में और उसमें हमने डाल देना है आधी प्याज। आधी प्याज को मैंने बारीक चॉप किया है और दो हरी मिर्चों को मैंने बारीक चॉप कर लिया और डाल देंगे और इसे हल्का सा सॉफ्ट कर लेना है। जब ये हल्का सा सॉफ्ट हो जाए तो इसमें हम थोड़ी सी शिमला मिर्ची डाल देंगे बारीक कटी हुई और थोड़ी सी गाजर डाल देंगे। सब्जियां आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। सब्जियों की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं और इसे अच्छे से हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे शिमला मिर्ची और गाजर को। फिर उसके बाद मैंने इसमें डाल दी है एक कप पत्ता गोभी, बारीक कट करके डालना है इसे भी और इसे भी हल्का सा सॉफ्ट करेंगे। गैस का फ्लेम हमने हाई टू मीडियम रखना है और इसमें मैंने थोड़ा सा नमक डाल दिया है सब्जियों के लिए और फिर इसे हल्का सा सॉफ्ट कर लेंगे और फिर गैस का फ्लेम हमने ऑफ़ कर देना है और इसे ठंडा कर लेंगे। यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करके मैश कर लिया है और जब ये मिक्सचर जो हमारा सब्ज़ी है ये ठंडी हो जाए तो हम इसमें आलू में डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने चिकन ले लिया है। इसे चिकन को पहले बॉईल कर लेना है पीसेस करके, फिर उसे है ना हमने मिक्सर में डालकर पल्स मोड पे दो से तीन बार घुमाएंगे ना तो बहुत ही अच्छे से इस तरह से बारीक रेशे बन जाएंगे इसके। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर डालेंगे और साथ ही यहाँ पर मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक शेजवान चटनी का पैकेट। तो शेजवान चटनी की वजह से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। शेजवान चटनी का एक पैकेट डाला है, आप चाहे तो इसमें अगर तीखा पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं और अगर आपकी होममेड चटनी है तो आप होममेड चटनी घर की डाल दीजिए और इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है, अच्छे से यकजान कर लेना है और ये हमारा मिक्सचर रेडी हो गया है। अब यहाँ पर हमने चार ब्रेड के स्लाइसेस लेना है। तो जितना मिक्सचर है उसके हिसाब से मैंने ब्रेड के स्लाइस लिए हैं और दो से तीन चम्मच हम इस तरह से रखेंगे चिकन को इस पर ब्रेड पर और अच्छे से इसे दबाते हुए सेट कर देंगे। इसी तरह से चारों ब्रेड पर हमने चिकन को स्प्रेड कर देना है अच्छे से। तो जो चिकन की क्वांटिटी थी उसमें ये पूरा हो गया था चार ब्रेड। अगर आप ज़्यादा बनाना चाहते हैं क्वांटिटी में तो इसका चिकन की क्वांटिटी को भी आप बढ़ा सकते हैं और इसको आप कवर कर देंगे ब्रेड से।
कवर करने के बाद इसे अच्छे से हल्के से दबा देंगे कि इसमें थोड़ा सा चिपक जाए। अब यहाँ पर एक घोल तैयार कर लेंगे। इसके लिए मैंने आधा कप मैदा और आधा कप कॉर्नफ्लोर लिया है। थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे इसमें, तो इससे अच्छा सा टेस्ट आ जाएगा स्लरी में। अब इसे एक बार ड्राई मिक्स कर लेंगे। फिर इसमें पानी डालते जाएंगे थोड़ा थोड़ा करके और इसकी गाढ़ी सी गाढ़ा सा घोल तैयार करेंगे। ये देखिए, बहुत पतला नहीं और बहुत गाढ़ा भी नहीं, इस तरह का घोल होना चाहिए। अब यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम्ब भी ले लिया है। तो जो फ्रेश ब्रेड होते हैं इसके साइड से निकले होते हैं कॉर्नर से, तो उसी को मैंने इस तरह से मशीन में घुमाकर ब्रेड क्रम्ब बना लिया है। अब एक सैंडविच को उठाएंगे और इसे अच्छे से डिप करना है हर तरफ से स्लरी में, और फिर इसे ब्रेड क्रम्ब पर रख देंगे हम। और ब्रेड क्रम्ब से भी हमें इसे अच्छे से कोट कर लेना है। सब तरफ अच्छे से कोट करेंगे कि ये फ्राई जब हम करें ना तो इसका ये जो साइड का हिस्सा है वो खुलकर मिक्सचर जो है बाहर नहीं आ जाए। तो अच्छे से साइड को भी लॉक करेंगे दबाते हुए, अच्छे से इसे इस तरह से प्रेस करते हुए इसे तैयार कर लेना है। और सारे सारे जो ब्रेड है इसी तरह से हमने करके तैयार कर लेने हैं। देखिए चार ब्रेड मैंने तैयार कर लिए हैं। तो अब इसे फ्राई करना है। फ्राई करने के लिए मैंने ऑयल को गर्म कर लिया है। बहुत कम ऑयल लेना है हमें, बस दो चम्मच मैंने ऑयल लिया है इसमें, और इसमें हल्के से डाल देंगे। और हाई फ्लेम पर इसे हमने फ्राई करना है। इसी तरह से इसे सेकने देंगे। जब नीचे का कलर थोड़ा सा हल्का सा चेंज हो जाए तो इसे पलटेंगे और उलटते पलटते हुए इसका अच्छा सा कलर देना है हमें। अच्छा गोल्डन कलर हो जाएगा ना तो निकाल लेंगे। और इसी तरीके से सारे जो ब्रेड है इसी तरीके से हमें फ्राई कर लेने हैं। और ये देखिए मैंने चारों ब्रेड इसी तरीके से फ्राई कर लिए हैं। बहुत क्रिस्पी बने हैं ये और अंदर की फीलिंग्स तो बहुत ही लाजवाब है, बहुत टेस्टी बनते हैं। बच्चों के साथ साथ बड़ों को भी पसंद आएंगे ये। तो मैं आपको बीच में से कट करके दिखाती हूँ। आप इस तरह से इसे सर्व कर सकते हैं। आप इसे लंबाई में भी कट कर सकते हैं चार पीस में, और इस तरह से स्क्वायर में भी कट कर सकते हैं चार पीस में। तो इसे बनाकर आप बच्चों को टिफ़िन में भी दे सकते हैं, बहुत पसंद करेंगे वो। मेहमानों को भी सर्व कर सकते हैं। रमज़ान में भी आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी स्नैक बनते हैं ये। तो फ्रेंड्स, रेसिपी पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और शेयर करना मेरी रेसिपी को। अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी करना, साथ ही बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करना न्यू अपडेट्स के लिए। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ।